आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
क्वेश्चन है beta pleated structure of proteins is. हमें बताना है कि जो proteins का beta pleated स्ट्रक्चर होता है वो प्राइमरी होता है, सेकेंडरी होता है, टर्शरी होता है, क्वाटरनरी होता है। तो जो प्राइमरी स्ट्रक्चर होता है प्रोटीन का, उसके अंदर अमीनो एसिड, अगर हम इसे अमीनो एसिड मान लेंगे तो उसका जो कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप होता है वो, और जो दूसरे अमीनो एसिड का अमीन ग्रुप होता है वो, ये बॉन्ड बनाते हैं और फॉर्म करते हैं पेप्टाइड बॉन्ड। तो ऐसे हमारे दो अमीनो एसिड ज्वाइन हो जाते हैं और इसे बोलेंगे डाइपेप्टाइड। ऐसे ही अगर हमारे और अमीनो एसिड ज्वाइन होते गए मल्टीपल नंबर में तो उसे बोल देते हैं पॉलीपेप्टाइड। तो जो पॉलीपेप्टाइड चेन होती है उसी को हम बोलते हैं प्राइमरी स्ट्रक्चर। जो हमारा beta pleated होता है वो हमारा प्राइमरी स्ट्रक्चर नहीं होता है, इसलिए हमारा ऑप्शन है इनकरेक्ट है। नेक्स्ट है सेकेंडरी स्ट्रक्चर। सेकेंडरी स्ट्रक्चर के अंदर जो ये एक पॉलीपेप्टाइड चेन है, ये या तो अल्फा हेलिक्स या तो beta pleated स्ट्रक्चर में अरेंज्ड होती है। ये अल्फा हेलिक्स है, हेलिक्स है अल्फा हेलिक्स, और ये है beta pleated. ये दोनों स्ट्रक्चर मेंटेन्ड होते हैं हाइड्रोजन बॉन्डिंग से। जैसे अगर इसके अंदर कार्बोक्सिलिक ग्रुप होगा सीओ, इस वाली चेन के अंदर एनएच ग्रुप होगा, तो इन दोनों के बीच में ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच में हाइड्रोजन बॉन्डिंग फॉर्म हो जाती है और ये स्टेबलाइज कर देता है hydrogen bonding alpha helix structure को। उसी तरह beta pleated के अंदर भी अगर यहाँ पे हमारा कार्बोनिल ग्रुप है सीओ, वैसे यहाँ पे इस चेन के अंदर एक एनएच ग्रुप है, तो ये दोनों हाइड्रोजन बॉन्डिंग करते हैं और ये वाला स्ट्रक्चर भी स्टेबलाइज रहता है। तो ये हमारा हेलिक्स टाइप का स्ट्रक्चर है, ये हमारा जिगजैग फॉर्म में स्ट्रक्चर होता है। तो beta pleated हमारा एक सेकेंडरी स्ट्रक्चर है, इसलिए हमारा ऑप्शन भी करेक्ट है। नेक्स्ट है टर्शरी स्ट्रक्चर। टर्शरी स्ट्रक्चर के अंदर जो ये अल्फा हेलिक्स और beta pleated, ये दो टाइप के सेकेंडरी स्ट्रक्चर्स हैं। तो ये जो है टर्शरी स्ट्रक्चर के अंदर एक ही पॉलीपेप्टाइड चेन में greater than one type of secondary structure present होते हैं। तो इसके अंदर भी एक ही पॉलीपेप्टाइड चेन है, स्ट्रेट चेन। सेकेंडरी स्ट्रक्चर में भी एक ही पॉलीपेप्टाइड चेन है, या तो वो अल्फा हेलिक्स फॉर्म में होगी या beta pleated. और टर्शरी स्ट्रक्चर के अंदर एक ही पॉलीपेप्टाइड चेन है, बट वो पॉलीपेप्टाइड चेन अल्फा हेलिक्स और beta pleated, उनमें दोनों स्ट्रक्चर प्रेजेंट है। तो इसके अंदर greater than one secondary structure present है। तो हमारा ऑप्शन सी भी इनकरेक्ट है, क्योंकि हमारा जो beta pleated है वो तो एक सेकेंडरी स्ट्रक्चर होता है, तो हमारा ऑप्शन सी भी इनकरेक्ट है। नेक्स्ट है क्वाटरनरी स्ट्रक्चर। तो इन सब के अंदर सिर्फ एक ही पॉलीपेप्टाइड चेन थी, बट क्वाटरनरी स्ट्रक्चर के अंदर greater than one polypeptide chain होती है।
तो हमारा जो beta pleated है वो तो सेकेंडरी स्ट्रक्चर है, तो हमारा ये क्वाटरनरी स्ट्रक्चर भी नहीं है, तो हमारा ऑप्शन डी भी इनकरेक्ट है। तो हमारा ऑप्शन बी करेक्ट है इस क्वेश्चन के लिए, beta pleated structure of a protein is a secondary structure. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।